चलो स्टार्ट। अच्छा वेलकम नहीं किया क्या? ठीक है, तो वेलकम कर लेते हैं। स्टार्ट हो गया, चलो ठीक है भैया। तो hello and welcome to Step Up Academy, मेरा नाम है आदर्श तिवारी और हम इस सीरीज में क्या कर रहे हैं तो भाई देख लो जल्दी, वेलकम वेलकम पढ़ लो जल्दी से, टाइम अपन को वेस्ट नहीं करना है, ठीक है। हम relation and function chapter start कर चुके हैं, ठीक है। class 12 mathematics के आप स्टूडेंट हो, ये तो आपको पता ही होगा, ये मेरे को बताने की जरूरत नहीं है, ठीक है। अब हम कहां तक पहुंच चुके थे तो भाई हम यहां पर सॉल्व करने वाले हैं NCERT example on types of functions. तो हमने Relations पूरा कर लिया था, रिलेशन की जो एक्सरसाइज है वो भी पूरी कर ली थी, उसके एग्जांपल्स भी कर लिए थे ncert से। उसके बाद हमने Functions क्या होता है ये भी समझ लिया था, Relations, Types of relation सब कुछ समझ लिया, कार्टेशियन प्रोडक्ट सब कुछ समझ लिया, ठीक है। Functions क्या होते थे ये भी समझ लिया था, क्या होता है भाई ऑन टू फंक्शन क्या होता है, अपना वन वन फंक्शन क्या होता है, one one and onto function, ये सब कुछ समझ चुके हैं। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो भाई कमेंट में आपको लिंक मिल जाएगी प्रीवियस वीडियोस की, या प्लेलिस्ट पर जाकर आप सर्च कर ही सकते हो, ठीक है। तो एक वीडियो मैं ऐसा ही बना दूंगा जिसमें आपको समझ में आ जाएगा प्लेलिस्ट को कैसे सर्च करना चाहिए। क्यों यार प्रॉपर बना देना चाहिए ना, बना देंगे, ठीक। तो अभी अगर आपने वो नहीं भी देखे हैं ना तो गारंटी है मेरी कि मैं आपको यहां पर इसी वीडियो में डायरेक्टली भी सब कुछ समझा दूंगा अच्छे से कि कौन सा फंक्शन कैसा होता है, कैसे हमें क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। तो बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं। चलो, तो अब क्या है, सबसे पहला एग्जांपल क्या बोल रहा है, let A be the set of all 50 students of class 10th in a school. तो एक सेट है सारे 50 स्टूडेंट्स का, ठीक है। किसी भी एक स्कूल में 50 स्टूडेंट्स हैं, उनका एक सेट है, मतलब कि ए सेट में ऐसा कुछ आ रहा होगा भाई, क्या आ रहा होगा, पवन, मोहित, रोहित, ऐसे 50 लोग आ रहे होंगे। हाँ लड़कियां भी होंगी ऑब्वियसली, ठीक है। तो कोई भी हो सकता है, वो बॉयज स्कूल होगा तो लड़के लड़के होंगे, गर्ल्स स्कूल, क्या करना है उससे आपको, उससे क्या करना है, आगे पढ़ो क्वेश्चन देखो। तो अब क्या बोल रहा है, let f dot dot f is such that, मतलब f is a function from a to n, sorry, ठीक है। यहां पर कैसे पढ़ेंगे इसको, f is a function from a to n। तो इसको पढ़ने का तरीका ये होता है भैया, f जो है वो क्या है, एक फंक्शन है, कहां से कहां तक, तो a से लेके n तक। तो a क्या है उसका, ये है उसकी डोमेन, n क्या है उसका, तो ये है उसका कोडोमेन, ठीक है। डोमेन है और n जो है वो कोडोमेन है, मतलब कि रेंज जो आएगी, जो भी आउटपुट्स आएंगे वो कहां से आएंगे, तो इस कोडोमेन से निकल कर आएंगे, ठीक है। अब ये फंक्शन वन वन कब होता था, थोड़ा सा रिवीजन अगर मैं करवाऊं आपको, तो वन वन कब होता था, जब सेम इनपुट के लिए सेम आउटपुट मिलता था, मतलब कि किसी भी दो, अगर कभी भी आपका जो आउटपुट है वो सेम आ रहा है तो उनकी इनपुट भी सेम ही होंगे, मतलब किसी भी एक इनपुट के लिए दो अलग अलग आउटपुट्स तो नहीं मिलेंगे, ये तो ऑब्वियस सी बात है, और किसी भी दो अलग अलग इनपुट्स के लिए सेम आउटपुट्स नहीं मिलेंगे।
क्लियर हो रही बात यहां पर? देखो, अगर फंक्शन की बात कर रहे हो तो एक इनपुट दो आउटपुट नहीं दे सकता, ये तो ऑब्वियस सी बात है, तब तो फंक्शन ही नहीं होगा। और अगर आप बात कर रहे हो वन वन फंक्शन की, तो दो डिफरेंट इनपुट्स के लिए सेम आउटपुट्स नहीं मिल सकता। अगर वहां पर दो दो अलग अलग इनपुट्स, अगर आप ऐसा लिख रहे हो, अगर किसी को वन वन फंक्शन बताना है और आप लिख रहे हो f of x one is equal to f of x two, then this should imply that x one जो होगा वो एक्स टू के इक्वल होगा। मतलब अगर आउटपुट्स इक्वल हो रहे हैं तो इनपुट भी सेम ही रहा होगा, दो डिफरेंट इनपुट्स पर सेम आउटपुट नहीं मिल सकता। यह होता है वन वन फंक्शन। और ऑन टू फंक्शन अगर आपको देखना है तो ऑन टू फंक्शन क्या होता है, जब कोडोमेन जो है, एकदम साधारण सिंपल वर्ड्स में बता रहा हूं, जिन्होंने इसके पहले की वीडियोस नहीं देखे हैं उनको भी समझ में आ जाए इसलिए बता रहा हूं, ठीक है। जो कोडोमेन है वो अगर रेंज के बराबर आ जाए, मतलब कि कोडोमेन में आने वाले हर एक एलिमेंट के लिए there is in there is an element in A, ये है ना सेट अपना पहला, हाँ ठीक है, तो पहले वाले सेट में एक एलिमेंट है जो कि उससे एसोसिएटेड है, मतलब कि कोडोमेन का हर एक एलिमेंट किसी ना किसी एलिमेंट से एसोसिएटेड है, हर एक इमेज की कोई प्री इमेज है, ठीक है। तो वहां पर क्या होता है, जब कोडोमेन ही रेंज बन जाए, मतलब कि कोडोमेन में आने वाले सारे ही जो एलिमेंट्स हैं वो किसी न किसी एलिमेंट के आउटपुट आ रहे हैं, तब वो हो जाता है ऑन टू फंक्शन, ठीक है। तो अगर कोई फंक्शन वन वन और ऑन टू दोनों होता है तो वो कहलाता है बाइजेक्शन, ठीक है। वो क्या कहलाता है, बाइजेक्शन, बिकॉज वो इंजेक्शन भी है और सर्जेक्शन भी है, वन वन भी है और ऑन टू भी है। तो ये थोड़ा सा रिवीजन हो गया अपना। अब क्वेश्चंस पे बढ़ते हैं आगे। लेकिन हाँ, अगर अभी आपको चीजें समझ में आ भी चुकी हैं, फिर भी मैं आपसे एक दरख्वास्त करूंगा कि आप जाएं और इससे पुराने वाले वीडियोस भी जरूर देख लें, भले इस वीडियो के बाद देख लें, इसको पहले देख लें, अच्छे से समझ लें, इसके बाद इसके पुराने वाले वीडियोस जो हैं उनको भी देखें। क्लियर है बात? चलो, तो कोई भी क्वेश्चन जब करते हैं हम, मैं आपको एक ना टेम्पलेट बता देता हूं। टेम्पलेट मतलब कि हमें कैसे आगे बढ़ना है, हम कैसे एक ही तरीके से क्वेश्चन को करते जाएंगे और क्वेश्चन सॉल्व होता जाएगा। या तो कोई क्वेश्चन इसमें ऐसा आएगा जो थ्योरेटिकली सॉल्व हो जाएगा, मतलब हाँ उसका आंसर मैथ्स में भी अगर आप थ्योरी के फॉर्म में देते हो तो भी आंसर मान्य होगा, लोग मान लेंगे उसको। या फिर एक टेम्पलेट बता देता हूं भाई कि अगर वन वन प्रूव करना है तो क्या करना होगा और ऑन टू प्रूव करना है तो क्या करना होगा, ठीक है। तो सबसे पहले वन वन के लिए एक टेम्पलेट बताता हूं, उसके बाद इस क्वेश्चन को फिर से पढ़ेंगे अपन लोग, मत टेंशन लो। वन वन के लिए एक मैं टेम्पलेट बता देता हूं।
वन वन के लिए क्या होगा, तो अगर कोई फंक्शन वन वन है और हमारे पास ऐसा है कि f x one is equals to f x two है, अगर कोई दो आउटपुट्स हैं जो सेम हम बोल देते हैं और ये इंप्लाई करता है, this implies that x one equals to x two, then function जो है वो कैसा हो जाएगा, वन वन। तो कुछ नहीं करना है, फंक्शन की कोई भी एक इक्वेशन दी होगी, जब भी इक्वेशन दी होगी तब ये कर सकते हैं अपन। फंक्शन की कोई भी एक इक्वेशन दी होगी तो आप क्या करोगे, उस इक्वेशन में एक बार x1 put करोगे, एक बार x2 put करोगे, ठीक है। और अगर f of x one और f of x two उस फंक्शन में पुट करने के बाद आप कहां तक पहुंचते हो, लास्ट आपको ऐसा मिलता है कि x one is equal to x two है, तो भाई वो कैसा फंक्शन हो जाएगा, वन वन। एग्जाम्पल देता हूं मैं आपको, मान लो आपको फंक्शन दिया हुआ है f of x, x plus one, ठीक है। अब आप क्या बोलते हो यहां पर, f ऑफ एक्स वन कितना हो जाएगा, तो हो जाएगा x one plus one. F of x two क्या हो जाएगा, तो हो जाएगा एक्स टू प्लस वन। जब दोनों को आप इक्वल पुट करोगे, अगर किसी भी केस में एफ ऑफ एक्स वन और एफ ऑफ एक्स टू कैसे आ रहे हैं, इक्वल आ रहे हैं, भगोड़ा हो गया ये बोर्ड, अपने आप भाग जाता है पागलों समान। हम्म, तो क्या हो गया है,
सेट ज़्यादा होगा सेट करना पड़ेगा।
इसे ज्यादा हो गया।
वाइट वाइट हाँ ठीक।
हम्म, तो जब भी आपने एफ ऑफ एक्स वन को एफ ऑफ एक्स टू को पुट किया इक्वल, तो क्या हो जाएगा, तो यहां पर आप लिखोगे x one plus one is equals to x two plus one, one से वन कैंसिल, एक्स वन जो हो जाएगा वो एक्स टू के इक्वल आ जाएगा। मतलब आपने स्टार्ट कहां से किया कि f of x one is equals to f of x two से, और आप पहुंच कहां तक गए, आप पहुंच गए x one equals to f x two तक। आपने रखा f of x one equals to f of x two, इनकी वैल्यूज पुट करी, पहुंच कहां गए, x one equals to x two तक। मतलब कि आपने ये प्रूव कर दिया कि वन वन फंक्शन है, क्योंकि हमने डिफाइन ही क्या किया है, अगर दो आउटपुट सेम है और उनके इनपुट्स भी सेम ही आए तो मतलब वो वन वन फंक्शन है। इस केस में आप श्योर हो जाते हो कि किन्हीं भी दो डिफरेंट इनपुट्स के लिए सेम आउटपुट नहीं आ रहा होगा, क्योंकि आउटपुट्स को सेम रखा बट इनपुट्स भी सेम आ गए। ठीक है, अब ये हो गया वन वन के लिए टेम्पलेट, ये पूरा लिख लो अच्छे से, स्टेप से ही ऐसा ही करना है। सबसे पहले ऐसा करना है, उसके बाद आपको x one equals to x two तक पहुंचना है। ठीक है, अब अगर मैं बात करता हूं, सबसे पहले तो मैं यहां पर कलर ले लेता हूं अच्छा सा बैकग्राउंड, बैकग्राउंड कलर मैं लूंगा एकदम डार्क ब्लैक। कोई दिक्कत तो नहीं पवन आपको? होती भी तो क्या हो जाता। हाँ चलो, तो अब यहां पर क्या है, अगर मैं बोलता हूं आपको टेम्पलेट चाहिए किसका, ऑन टू के लिए, तो ऑन टू के लिए आप क्या करोगे भाई, आपको एफ ऑफ एक्स जो है वो इन टर्म्स ऑफ एक्स वहां पर लिखा होगा। ठीक है, अब आप एफ ऑफ एक्स को वाई पुट करो। ठीक है, क्या करोगे, put f of x equals to y, then find x in terms of y, ठीक है। सबसे पहले क्या करोगे, एफ ऑफ एक्स को y put करोगे, उसके बाद x in terms of y निकालोगे। अब भाई x in terms of y निकालने के बाद, जैसे मैं इसी फंक्शन में बोलता हूं, एफ ऑफ एक्स आपका क्या था, x प्लस वन था। अब आप क्या बोलते हो इधर, y पुट कर दिया एफ ऑफ एक्स को, x प्लस वन हो गया, x को आपने रख दिया y माइनस वन। अब अगर ये फंक्शन जो f था वो, वो होता फ्रॉम एन टू एन, ठीक है, कहां से कहां तक होता, नेचुरल नंबर से नेचुरल नंबर तक का फंक्शन है, मतलब कि इसकी डोमेन भी नेचुरल नंबर है, को डोमेन भी नेचुरल नंबर है। रेंज जो है वो को डोमेन के बाहर के तो हो नहीं सकता भाई, रेंज होता है वो हमेशा सबसेट होता है को डोमेन का। तो हमें कोई भी नंबर y जो है, y कहां से मिलेगा, यहां से मिलेगा, आउटपुट से y, और x कहां से मिलेगा, यहां से मिलेगा, ये इनपुट होगा, ठीक है। तो जो भी y होगा हमें देखना है कि क्या हर y के लिए एसोसिएट होने के लिए कोई एक एलिमेंट पहले वाले सेट में अवेलेबल है क्या, कोई एक x अवेलेबल है क्या y से एसोसिएट होने के लिए, हमेशा ही हर केस में। तो यहां पर आप देखोगे कि अगर x जो y माइनस वन हो रहा है और हमें पता है कि x एक नेचुरल नंबर है, y भी एक नेचुरल नंबर है, ठीक है। तो अगर मैं यहां पर y की वैल्यू वन पुट कर देता हूं, मान लो y की वैल्यू मैं क्या पुट कर देता हूं यहां पर वन, तो x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, जीरो। बट क्योंकि x यहां पर एक नेचुरल नंबर के सेट में से है तो वहां पर जीरो तो मिलेगा नहीं आपको। तो आप बोलोगे भाई y जब वन है तो उससे एसोसिएट होने के लिए कोई भी एक इनपुट नहीं है, ठीक है। तो आप क्या बोल दोगे, इसलिए जो फंक्शन है वो ऑन टू नहीं है। अब ऑन टू जो फंक्शन होता है ना भाई, इन सब के जो आपको आंसर देने होते हैं उसके लिए डोमेन और को डोमेन देखना बहुत ज्यादा जरूरी होता है। अगर यहां पर यह function from R to R हो जाता, रियल नंबर्स की बात करते, तब यहां पर अगर x जीरो आता तो आप बोलते कोई दिक्कत नहीं है यार, होने तो जीरो, फर्क नहीं पड़ता, जीरो तो रियल नंबर होता है ना। मतलब कि डोमेन में यहां पर को डोमेन वाले वन की जो वैल्यू है उससे एसोसिएट होने के लिए जीरो जो है वो अवेलेबल है। बट जब आपने n बोल दिया, नेचुरल नंबर बोल दिया, तब आप बोलोगे भैया यहां पर कि x की वैल्यू जीरो नहीं हो सकती क्योंकि नेचुरल नंबर जीरो से स्टार्ट नहीं होता, नेचुरल नंबर में जीरो नहीं आते। तो इस केस में ये ऑन टू नहीं होगा। तो क्या करना ऑन टू निकालने के लिए किसी भी फंक्शन को, तो ऑन टू देखना है तो आपको देखना है भाई कि आप एफ ऑफ एक्स को y रखोगे, x in terms of y निकालोगे, देन देखोगे क्या x y की हर एक वैल्यू के लिए कोई x आपको मिल रहा है उस डोमेन में या फिर नहीं मिल रहा है। अगर मिल रहा है तो वो ऑन टू फंक्शन होगा, नहीं मिल रहा है तो वो ऑन टू फंक्शन नहीं होगा। अब ये आपको अगर 50% भी बात समझ में आ गई है अभी ना, तो जब क्वेश्चंस करेंगे ना हम, तो ये 100% आपको सारी चीजें समझ में आ जाएंगी। तो बिल्कुल टेंशन नहीं लेने का, आराम से सारे क्वेश्चन को सॉल्व करते हुए चलने का मेरे साथ, ठीक है। चलो तो यहां पर क्या बोल रहा था, let A be the set of 50 students of class 10th in a school. Let F from A to N, A to N मतलब कि A जो है वो सेट है 50 स्टूडेंट्स का। A में कितने एलिमेंट्स हैं? 50 एलिमेंट्स हैं और वो सारे स्टूडेंट्स हैं, ठीक है। N जो है वो एक नेचुरल नंबर है और वो कोडोमेन है। Be a function defined by f of x equals to roll number of students. तो f of x जो है फंक्शन जो है वो रोल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स है, ठीक है। हर स्टूडेंट को उसके रोल नंबर से आपको क्या करना है, एसोसिएट करना है, ठीक है। Show that f is one one but not onto. तो f वन वन है बट ऑन टू नहीं है, ये आपको दिखाना है। क्लियर है? चलो तो यहां पर थोड़ा सा हम बना लें इस चीज को। आप अगर बोलते हो ए जो है वो है आपका वही पवन, मोहित, रोहित, कमला, डैश डैश डैश, ठीक है। अब लड़की का नाम है, कुछ भी रख दो, जो रखना रखो यार, ठीक है। अब ये क्या है, ये ए सेट है और यहां पर नेचुरल नंबर्स का सेट है एन। ये one two three four five six seven dash dash dash. हो सकता है भाई रोल नंबर 1 किसको मिल गया हो, कमला को। रोल नंबर 2 किसको मिल गया हो, मोहित को। रोल नंबर 3 पवन को। रोल नंबर 4 रोहित को। ऐसा किसी को भी कोई रोल नंबर मिल सकता है। मतलब एफ फंक्शन में अगर आप पवन डालोगे, मतलब आप उससे पूछ रहे हो कि कौन सा रोल नंबर है इसका, तो उसका आंसर आएगा 3। मतलब यहां पर स्टूडेंट को उसके रोल नंबर से एसोसिएट करने वाला जो फंक्शन है वो है हमारा फंक्शन एफ ऑफ एक्स, ठीक है। अब यहां पर जो क्वेश्चन है वो ये उठता है, इन्होंने बोला है कि जो फंक्शन है भाई वो, वो हमें बोलता है कि रोल नंबर ऑफ स्टूडेंट है, लेकिन हमको ये बताना है कि वो वन वन तो है बट ऑन टू नहीं है। वन वन का क्या मतलब हुआ? वन वन का मतलब हुआ कि यहां पर किन्हीं भी दो इनपुट का सेम आउटपुट ना आए। तो ऑब्वियस सी बात है, जब आप स्कूल में पढ़ते हो तो कोई भी दो स्टूडेंट्स का क्या सेम रोल नंबर होता है? अगर ऐसा होता तो भाई पवन दूसरे के रोल नंबर में बैठकर एग्जाम देकर फेल हो जाता और दूसरा वाला जो उसके रोल नंबर से पास हुआ है वहां पर कंफ्यूजन हो जाती ना, पवन ही पास हो जाता गलती से। मतलब कि कोई भी एक स्टूडेंट है तो उसका रोल नंबर यूनिक होता है, ये यूनिक आईडी होती है अपनी, है ना, और दो स्टूडेंट्स का सेम रोल नंबर नहीं हो सकता। तो आप बोलोगे as no two students can have same roll number, therefore it is a one one function.
किन्हीं भी दो स्टूडेंट्स का सेम रोल नंबर नहीं हो सकता, इसलिए एक ऐसा फंक्शन है, एक वन वन फंक्शन है, ठीक है। अब बात आती है ऑन टू की, तो ऑन टू के लिए क्या बोलोगे यार आप? ऑन टू के लिए आप देखोगे ये कहां तक है, तो ये तो नेचुरल नंबर, ये तो इन्फिनिटी तक जाएगा, इनफाइनाइट सेट है। बट ये कितने होंगे स्टूडेंट, तो सिर्फ पचास हैं। तो यहां पर अगर पचास स्टूडेंट्स हैं तो पचास ही रोल नंबर्स के साथ एसोसिएट हो सकते हैं। अगर आप बोल, बोलोगे फॉर इक्यावन, इक्यावन क्या है, बिलोंग करता है एन को भाई, नेचुरल नंबर्स को बिलोंग करता है। पचास स्टूडेंट्स के बाद इक्यावन किसी का भी रोल नंबर नहीं होगा, तो आप बोलोगे there is no element in A associated to fifty one। कोई भी एलिमेंट नहीं है ए में जो कि इक्यावन से एसोसिएटेड हो, तो अगर ऐसा है तो भैया वो ऑन टू नहीं है, क्योंकि 51, 52, 53 अप टू इनफाइनाइट आप जाओगे और कोई भी नंबर एसोसिएटेड नहीं पाओगे, सिर्फ 50 नंबर जो है वहीं पर एसोसिएशंस होगा। मतलब कि कोडोमेन जो है वो रेंज के इक्वल नहीं है, इसलिए ये ऑन टू फंक्शन नहीं है। तो आपने बोल दिया therefore it is one one but not onto. One one मैं लिख ही देता हूं अच्छे से, it is one one but not onto. Clear है बात? चलो तो नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं अपन आगे। अब क्या बोल रहा है, show that the function f from n to n given by f of x equals to x is one one but not onto. Obvious ही बात है यार, यहां पर अब आप देखोगे इसमें हम वैसे ही करेंगे, कैसा, जैसे मैंने टेम्पलेट बताया आपको पूरा कि इसको ही फॉलो करना और कुछ नहीं करना है, ठीक है। तो यहां पर आप क्या करोगे, f of x equals to two x है, तो आप क्या करोगे, देखोगे सबसे पहले कि x1 और x2, यहां पर f of x one और x2 निकालने के बाद f of x one को f of x two से इक्वल रखने के बाद क्या हम x1 equals to x two तक पहुंच रहे हैं? अगर पहुंच रहे हैं तो वेल एंड गुड, ये वन वन हो गया। अगर नहीं पहुंच रहे हैं तो नॉट वेल एंड गुड, ये वन वन नहीं होगा, ऑब्वियस सी बात है, ठीक है। तो आप बोलते हो f of x one कितना आ जाएगा, वो टू एक्स वन हो जाएगा। एफ ऑफ एक्स टू कितना हो जाएगा, वो टू एक्स टू हो जाएगा। आप यहां पर दोनों को इक्वल रखेंगे, f of x one equals to f of x two for one one function आप निकालने आ रहे हो। वन वन के लिए आप क्या करोगे, putting f of x one equals to f of x two, तो ये इंप्लाई करेगा कि two x one equals to two x two, two से टू कैंसिल, तो क्या हो जाएगा x one is equals to x two.
आपने शुरुआत कहां से करी कि f ऑफ x1 और f of x2 equal है, मतलब आउटपुट्स इक्वल हैं, और अगर आउटपुट्स इक्वल आ रहे हैं तो भाई यहां पर इनपुट्स भी सेम होने चाहिए, तभी वो वन वन होगा, वरना क्या हो जाएगा, वरना दो डिफरेंट इनपुट के सेम आउटपुट आ जाएंगे, तो वो हमें नहीं प्रूव करना है। तो आपने यहां पर बोला कि भाई x1 equals to x2 आ चुका है, मतलब कि अगर आउटपुट सेम है तो इनपुट भी सेम है, देयरफॉर इट इज वन वन। बात समझ में आई आपको, वन वन हो गया ये। अब ऑन टू के लिए क्या करोगे, मैंने बोला था ना कि जो 50% बात आपको वहां पर समझ में आएगी, अगर आप क्वेश्चंस कर लोगे साथ में तो 100% बात समझ में आ जाएगी, ठीक है। तो ऑन टू के लिए क्या करोगे, फिर चला गया ऊपर यार, क्या आदमी है यार ये, ये उदय भाई, ओ उदय शेट्टी, सुन रहे हो, ठीक करवाओ ये बोर्ड यार, ठीक है। तो भाई अब ऑन टू पे आते हैं। तो ऑन टू के लिए मैंने क्या समझाया था, तो ऑन टू के लिए मैंने समझाया था कि यहां पर आपको देखना है कि आप सबसे पहले एफ ऑफ एक्स को क्या करोगे, y इक्वल टू पुट करोगे, इक्वल टू वाई। तो आपने बोला f of x equals to y, ठीक है। तो टू एक्स जो है y के इक्वल आ जाएगा। देन आप क्या करोगे, x in terms of y find करोगे, तो x की वैल्यू y बाई टू हो गई। अब यहां पर देखोगे कि इसके डोमेन और कोडोमेन क्या है, तो एन टू एन है, ये दोनों नेचुरल नंबर्स हैं, ठीक है। अब y नेचुरल नंबर है तो y तो वन भी हो सकता है, y इक्वल्स टू वन बोलता हूं तो x क्या हो जाएगा, वन अपॉन टू। बट क्या ये x जो है ये इसके डोमेन में आ रहा होगा, इस नेचुरल नंबर में आ रहा होगा? तो आप बोलोगे नहीं आ रहा होगा। आ रहा होगा कि नहीं आ रहा होगा? क्यों भैया, one by two is not a natural number. तो आपने यहां पर समझ लिया क्या कि ये ऑन टू नहीं है, ठीक है। तो it is not onto because one by two does not belongs to, does not belongs to N, N को बिलोंग नहीं करता, <coughs> सॉरी, अब एन को बिलोंग नहीं करता तो भैया यहां पर वन के लिए कोई भी प्री इमेज अवेलेबल नहीं है। अगर अवेलेबल नहीं है तो भाई कोडोमेन रेंज के इक्वल नहीं होगी, नहीं होगी तो नॉट ऑन टू, ठीक है। तो क्या हो गया ये वन वन तो है बट ऑन टू नहीं है। अब क्लियर हो रही है कहानी, समझ में आ रही है आपको? आ रही है तो कमेंट सेक्शन में हाँ बोल दो एटलीस्ट जल्दी से। चलो आगे चलते हैं। अब क्या बोल रहा है, prove that function f is equals to, हाँ अब क्या है, आर टू आर है, आर टू आर में अब आप बताओ one one and onto भी बोल रहा है, ये वन वन भी होगा ऑन टू भी होगा, तो वन वन तो मैंने ऐसे प्रूव किया, वैसे ही प्रूव कर लोगे। जस्ट इसका पिछला वाला क्वेश्चन जो है f of x one equals to f of x two रखोगे, two x one equals to x two हो जाएगा, टू से two cancel, x one equals to x two आ जाएगा। तो वन वन तो हो गया क्योंकि आपने बोला आउटपुट्स अगर सेम है तो उस केस में इनपुट्स भी सेम हो गए। लेकिन बात यहां पर आती है कि क्या ये ऑन टू होगा, क्या ये ऑन टू होगा या फिर नहीं होगा? अब आपने यहाँ पर देखा था कि जब आपने एफ ऑफ एक्स को वाई रखा था पिछले वाले क्वेश्चन में, क्वेश्चन पूरा वही है, चेंजेस कहाँ पर हैं तो डोमेन और को डोमेन में। मैंने पहले ही बताया था आपको, जब इसको मैं बता रहा था कि क्या एक पूरा आपको फॉलो करना पड़ेगा, अ, स्टेप्स, तो वहाँ पर मैंने बताया था कि अगर डोमेन को डोमेन चेंज हो जाए तो ऑन टू है या नहीं है वो भी चेंज हो जाता है। तो अब यहाँ पर आप बोलोगे एफ ऑफ एक्स अगर वाई है तो टू एक्स वाई के इक्वल हो गया, x in terms of y आपने निकाला तो एक्स हो गया वाई बाय टू। अब एक्स की वैल्यू, वाई की वैल्यू आप वन डाल दो तो एक्स की value one by two real number में आती, हाँ आती है। किसी भी यहाँ पर आप नॉर्मली देखोगे for every y belongs to R, R बोल के एन कौन लिखता है, ठीक है, तो for every y belongs to R, अगर वाई रियल है, वाई रियल है तो एक्स भी रियल रहेगा, पॉइंट्स में होगा डेसिमल्स में होगा, मतलब कुछ भी होगा फर्क नहीं पड़ता, लेकिन रियल रहेगा। तो y कोई भी हो x real रहेगा, और रियल है मतलब कि डोमेन में है। तो आपने बोला for every y belongs to R there is an element x belongs to R. तो यहाँ पर अब फर्क नहीं पड़ता कि वन बाय टू हो या कुछ भी हो, ये रियल रियल में खेल रहे हैं। तो आपने बोला therefore it is onto, onto function, onto है। बात क्लियर है, क्वेश्चन क्लियर है, चलो आगे चलते हैं। ये अपने आप जा, जा रहा है यार, ये तो, ये तो दिक्कत ही है इसमें, पागल है। नेक्स्ट पे चलते हैं। अब क्या बोल रहा है, show that the function f from N to N, natural number से नेचुरल नंबर पे बोल रहा है, given by f one equals to f two equals to one. तो यहाँ पर पहले ही आपको ये डिफाइन कर दिया गया है कि ये डिफाइन कर दिया गया है कि एफ वन और एफ टू जो है वो क्या है, वन के इक्वल है, ठीक है। F one equals to F two equals to one है। अब एफ ऑफ एक्स जो दिया हुआ है वो एक्स माइनस वन दिया हुआ है, ठीक है। F of x equals to x minus one है। इसके बाद की कंडीशन बहुत इंपॉर्टेंट है for x greater than two, x greater than two के लिए। उसके पहले की जो दोनों वैल्यूज है ना, वन और टू के लिए वन के इक्वल है, पहले दे दिया गया भाई, ठीक है। एन टू एन वन और टू के लिए वन है, is onto but not one one. यार ये तो मतलब क्या ही बोलूं अब मैं, साफ साफ दिया हुआ है कि दो अलग अलग इनपुट्स के लिए सेम आउटपुट मिल रहा है। मतलब कि अगर यहां पर आप ऐसा बनाओगे one two three four five dash dash dash, ये हो गया आपका पहला वाला एन, और ये दूसरा एन भी सेम है one two three four five dash dash dash, N to N function है अपने पास। आपको यहाँ पता है वन और टू जो है दोनों का जो आउटपुट आ रहा है वो वन ही आ रहा है, दोनों का आउटपुट क्या आ रहा है, वन ही आ रहा है। तो आप क्या बोलोगे, तो आप बोलोगे देयरफॉर एज, यहां पर पहले लिख तो दो, as x equals to 1 and x equals to 2, for x1 equals to x2 equals to 2, f of x1 equals to f of x2, therefore it is not 1 1। ठीक है, तो वन वन तो नहीं है यार, ये तो समझ में आ गया क्योंकि अलग अलग दो इनपुट्स पर सेम आउटपुट आ चुका है इसके पास, पहले दे दिया गया है। बट ये ऑन टू है, ये प्रूव करना है कि आपको ये ऑन टू है, तो ऑन टू के लिए आप क्या करोगे, दूसरे पेज पे चल लेते हैं ऑन टू के लिए। तो आप बोलते हो एफ ऑफ एक्स को y, एफ ऑफ एक्स कितना था अपना इस केस में, एफ ऑफ एक्स था आपका एक्स माइनस वन, तो एक्स माइनस वन को वाई बोलते हो, तो एक्स हो जाता है y प्लस वन, एक्स जो है y प्लस वन है। अब y की वैल्यू कुछ भी रखो, ठीक है, नेचुरल नंबर्स चालू करोगे, y की वैल्यू रखोगे वन, तो x की वैल्यू कितनी आ जाएगी टू। y की वैल्यू कुछ भी रखोगे भाई, x की जो वैल्यू है वो वहां पर आ ही जाएगी, ठीक है, वो वहां पर एक नेचुरल नंबर ही आएगी। इस केस में कभी भी आप बोलोगे for every y belongs to n there is x belongs to n, तो हर एक y के लिए वहां पर x है, इसका मतलब it is, therefore it is onto function, ये एक ऑन टू फंक्शन है, क्योंकि भैया वहां पर एक ऐसा फंक्शन है जो कि बिलोंग कर रहा है नेचुरल नंबर्स को। क्लियर है? तो ये ऑन टू है बट वन वन नहीं था ये। चलो नेक्स्ट क्या बोल रहा है, show that the function f from R to R defined as f of x equals to x square is neither one one nor onto. बहुत इजी क्वेश्चन है। अब यहां पर ये रियल नंबर से रियल नंबर पे बोल रहा है, ठीक है। ये जो एक्स स्क्वायर होता है, आपको मालूम है कि किसी भी चीज के जब स्क्वायर लोगे तो चाहे वो नेगेटिव नंबर का स्क्वायर हो चाहे वो पॉजिटिव नंबर का स्क्वायर हो, आंसर जो है वो हमेशा पॉजिटिव ही आता है। तो यहां पर अगर मैं रियल नंबर का एक डायग्राम बनाता हूं, रियल नंबर का एक सेट बनाता हूं, यहां पर ये माइनस वन माइनस, पहले माइनस टू लिखते हैं, ऑब्वियस सी बात है, डैश डैश ऊपर नीचे दोनों साइड। यहाँ पर मैं लिखता हूँ, कुछ भी लिख दो, minus one, minus two, minus three, ये भी पहले ऊपर से लिखेंगे, minus one, zero, one, two, three, four. अब आप जानते हो कि माइनस वन जब रखूँगा मैं एफ ऑफ एक्स में, मतलब एफ ऑफ माइनस वन निकालने जाऊँगा तो हो जाएगा माइनस वन का स्क्वायर यानी कि वन, एफ ऑफ वन निकालने जाऊँगा तो हो जाएगा वन का स्क्वायर यानी कि वन, मतलब माइनस वन का भी आउटपुट वन है और वन का भी आउटपुट वन है। दो अलग अलग इनपुट्स पर सेम आउटपुट मिल रहा है। सिमिलरली माइनस टू का फोर होगा, टू का भी फोर होगा। तो भाई ये कहीं से भी कहीं तक वन वन फंक्शन तो नहीं है, क्योंकि डिफरेंट इनपुट्स पर भी सेम आउटपुट्स यहां पर मिल जा रहा है। तो आप बोलोगे therefore it is not one one, ठीक है, वन वन तो नहीं है। अब ऑन टू के लिए चेक करता हूं, are to are तो है ये, तो यहां पर मैं देखता हूं एफ ऑफ एक्स को वाई रखता हूं, वाई हो जाएगा कितना, एक्स स्क्वायर, एक्स स्क्वायर कितना हो जाएगा वाई, मतलब भाई तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, अंडर रूट वाई। अब आप बोलोगे सर रेशनल इरेशनल से क्या फर्क पड़ता है, ये तो आ, अपना जो वैल्यूज आएंगी वो सारी रियल तो रहेंगी ही, कैसे रियल रहेंगी? अगर y मैं यहाँ पे माइनस वन पुट कर देता हूं, भाई ये भी तो आना रियल नंबर में, मैं y की वैल्यू माइनस वन पुट करता हूं तो x क्या हो जाता है, इमेजिनरी। तो कोई भी नेगेटिव वैल्यू अगर यहां पर आप पुट कर दोगे तो नेगेटिव वैल्यू के लिए कोई भी x यहां पर नहीं मिलेगा। ये आपको पता है कि रियल नंबर में फिर इसका आंसर नहीं आएगा भाई, आयोटा लग जाएगा यहां पर, ठीक है। तो आपको ये पता है कि आपने डोमेन को डोमेन को देखा, को डोमेन की जो नेगेटिव वैल्यूज हैं उनके लिए कोई भी यहां पर इनपुट अवेलेबल नहीं है, therefore it is not onto as for y, for y less than zero there is no element in R, therefore it is not onto. तो लेस देन जीरो के लिए जब भी आपने कोई भी आउटपुट ऐसा लिया जहां पे नेगेटिव वैल्यू आ गई तो उसके लिए कोई इनपुट आपको नहीं मिल पाएगा, कोई प्री इमेज नहीं होगी, तो यहाँ के सारे एलिमेंट जो है वो एसोसिएट नहीं हो पाएंगे। तो ना तो ये वन वन है ना ही ये ऑन टू है। देखो दिखने में कितना अच्छा फंक्शन है। अपन अभी तक क्या सोच रहे थे, वन वन ऑन टू जो होते हैं वही सिंपल सादे अच्छे से फंक्शन होते हैं, नहीं। F x equals to x square, भाई यहाँ पर पैराबोला बन रहा है आपका, लेकिन आपको पता है माई वन पर मतलब माइनस वन पर और वन पर दोनों पर वैल्यूज जो है वो सेम है, वन ही आ रही है, ठीक है। ऐसे ही टू पर और माइनस टू पर, तो ये वन वन नहीं है और ऑन टू भी नहीं है। क्लियर है बात? क्योंकि नेगेटिव के साइड तो वैल्यू जा ही नहीं रही है इसकी, वाई नेगेटिव में आ ही नहीं सकता। चलो तो अब क्या क्वेश्चन बोल रहा है, तो क्वेश्चन है यहाँ पर भाई show that an onto function f from 1 2 3 to 1 2 3 is always 1 1। तो एक ऑन टू फंक्शन है एफ और ये 1 2 3 से 1 2 3 है, मतलब कि यहां पर सेट डायरेक्टली दिया हुआ है, ये अपना 1 2 3 है, सेट ए बोल देता हूं इसको मैं, और दूसरा भी सेट ए ही है, सेम ही है, या बी बोलना बी बोल दो जो भी है, 1 2 3 फंक्शन एफ है, ठीक है। अब ये बोल रहा है कि अगर ये ऑन टू है, कैसा है, ऑन टू है, ऑन टू है मतलब कि इसका हर एक एलिमेंट एसोसिएटेड होगा, हर एक एलिमेंट एसोसिएटेड होगा। तो भाई यहां पर मान लो 1 एसोसिएटेड है 1 से, 2 एसोसिएटेड है 2 से, 3 क्या 2 से एसोसिएटेड हो सकता है? तो आप बोलोगे नहीं हो सकता, क्यों? क्योंकि फंक्शन है, फंक्शन में कभी भी एक इनपुट जो है वो दो आउटपुट्स नहीं दे सकती। तो यहां पर आप बोलोगे कि भाई क्योंकि ये फंक्शन है तो ए के सारे एलिमेंट्स को एसोसिएट होना जरूरी है, फंक्शन की डेफिनेशन ये बोलती है, और अगर एसोसिएट होना जरूरी है तो हर एक इनपुट का यहां पर एक ही आउटपुट होगा, वो दो आउटपुट्स नहीं दे सकती। तो अगर 1 1 से एसोसिएटेड है तो ये 2 या 3 किसी से भी एसोसिएटेड नहीं हो सकता। तो बाकी बचे दो नंबर्स को एसोसिएट होने के लिए भी दो नंबर बचे हुए हैं, क्योंकि ऐसा हो सकता था, मतलब मैं बोल सकता था कि 2 और 3 एसोसिएटेड है, ऐसा हो सकता था, फंक्शन होगा इस केस में। डिफरेंट इनपुट्स पर सेम आउटपुट्स मिल सकता है, सेम इनपुट्स पर डिफरेंट आउटपुट नहीं मिल सकता, ठीक है। लेकिन डिफरेंट इनपुट पर सेम आउटपुट इस केस में इसलिए नहीं मिल सकता क्योंकि ऑन टू हमें पहले से दिया हुआ है। ऑन टू है मतलब कि इसका हर एक एलिमेंट एसोसिएट हो रहा होगा, और अगर गलती से भी यहाँ के किन्हीं भी दो एलिमेंट ने एक एलिमेंट से एसोसिएशन कर लिया तो एक एलिमेंट सिंगल बच जाएगा। कैसा बच जाएगा? सिंगल। सिंगल से याद आया उदय, सब बढ़िया, ठीक है। चलो, तो यहां पर ऐसा नहीं हो सकता कि दो एलिमेंट्स अलग-अलग से एसोसिएटेड हों, यहां पर एसोसिएट होना है तो भाई 3 को फिर 3 से होना पड़ेगा, अगर 1 1 से और 2 2 से हो चुका है तो, मतलब कोई भी एलिमेंट किसी से भी एसोसिएट होगा, लेकिन ऑन टू है इसलिए यहां पर सारे एलिमेंट्स का एसोसिएशन किसी ना किसी के साथ तो होगा, और क्योंकि ये फंक्शन है इसलिए यहां पर हर एक एलिमेंट एसोसिएटेड होगा, ऑब्वियस सी बात है, और किसी भी एलिमेंट के दो आउटपुट्स नहीं आ रहे होंगे। तो भाई अगर आपने बोल दिया कि ये 1 1, ये ऑन टू है तो ये 1 1 भी होगा, ठीक है। तो आप क्या बोलोगे यहां पर, as it is an onto function therefore every element of codomain is associated to an element of domain, at least an element of domain ना, ज्यादा से भी हो सकते हैं, ठीक है। लेकिन यहां पर क्योंकि भैया तीन ही तो एलिमेंट है, तीन ही तो एलिमेंट और फंक्शन होना है इसको, ठीक है। But as there are only three elements and none of three elements in the domain, in the domain and none of them can be associated to more than one element, therefore it is 1 1. थोड़ा सा थ्योरेटिकल आंसर रहेगा, इसका डायग्राम बना देना, थ्योरेटिकल आंसर दे देना, बिल्कुल मान्य होगा ये, ठीक है। आपने क्या बोला कि भाई यहां पर ये ऑन टू फंक्शन है तो इन तीनों ही एलिमेंट्स को एसोसिएट होना जरूरी है। अब क्योंकि इनको एसोसिएट होना जरूरी है और क्योंकि ये एक फंक्शन है तो इन तीनों को भी एसोसिएटेड होना जरूरी है। अब इन तीनों के पास ऑप्शन है कि किसी एक एलिमेंट से भी एसोसिएट हो जाए, लेकिन ये ऑन टू है तो इन तीनों को एसोसिएट करना है। और यहां पर ये ऑप्शन है भाई कि ये ऑप्शन नहीं है इनके पास कि वन जो हो वो किन्हीं दो से एसोसिएट हो सके, तो हर एक को एक से ही एसोसिएट होना पड़ेगा, इसलिए ये वन वन फंक्शन बन जाएगा अगर ये ऑन टू है तो। और ऑब्वियसली अगर ये वन वन होता तो ये ऑन टू भी बन जाता। अगर ये वन वन होता तो भैया इसका मतलब था वन का एक ही आउटपुट है, टू का भी एक ही आउटपुट है और थ्री का भी एक ही आउटपुट होगा। वन वन फंक्शन है तो कोई भी दो एलिमेंट एक से एसोसिएट नहीं हो सकते उस केस में भी। अब नहीं हो सकते तो ये भी क्या बन जाएगा, ऑन टू। क्लियर है बात? ओके, तो ये सेम क्वेश्चन है जो मैंने अभी आपको एक्सप्लेन किया। क्या बोला जा रहा है, show that a one one function f from one two three to one two three must be onto. तो एग्जैक्ट वही है जो मैंने इससे पहले एक्सप्लेन किया है। इसको लिखना किस तरीके से है ये क्वेश्चन आपका असाइनमेंट है, ठीक है। तो ये असाइनमेंट है आपका, असाइनमेंट आप मेरे को दो कौड़ी का है वैसे तो ये क्वेश्चन, लेकिन कमेंट सेक्शन पर प्लीज इसका आंसर मुझे लिखकर बताएं, ठीक है। कमेंट सेक्शन पर अभी के अभी आंसर चाहिए है। चलो तो क्लोज करते हैं इसको, इसी इसी क्वेश्चन के साथ इस वीडियो को करते हैं खत्म, ठीक है। तो thank you for watching this video, मेरे साइड से भी, Step Up Academy के साइड से भी। और आपने अब एग्जाम्पल सारे कर लिए, Functions में समझ लिए कि ऑन टू Functions कैसे प्रूव करना है, वन वन Functions कैसे प्रूव करना है। इसके बाद नेक्स्ट वीडियो में लेकर आऊंगा इसकी एक्सरसाइज, एक्सरसाइज 1.2 नई NCERT की बुक से।
और उसे सारे क्वेश्चंस को हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। बट साथ में जो भी मैं क्वेश्चंस देता हूँ उसके आंसर भी करते जाया करो, ठीक है। तो इससे पहले जो भी थे, जैसे अजर्व क्वेश्चंस के आंसर अच्छा कर रहे थे और एक रॉक करके, क्रिस रॉक करके वो भी आंसर कर रहे थे, आउट स्विंगर हैं वो कुछ अच्छे आंसर्स कर रहे हैं, तो ऐसे सारे लोग आंसर करते जाओ। मैं सबको यहाँ पर ध्यान में रखता हूँ, जो भी आंसर कर रहा है सारे क्वेश्चंस का, लास्ट में जाकर उसको यहाँ पर मैं अच्छे से एक गिफ्ट भी दूंगा और यहाँ पर आकर इंटरव्यू भी हम उससे कंडक्ट करवाएंगे सभी के सामने, ठीक है। चलो तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जहां पर मैं लेके आऊंगा और बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस, और ऐसे ही हम प्रिपरेशन करते रहेंगे। उसके बाद फिर आरडीआरएस के भी क्वेश्चंस करते रहेंगे सॉल्व। तब तक के लिए bye bye, keep studying and take care.